Evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों बयालीस हज़ार जो नवनियुक्त शिक्षक है दोस्तों, जिनकी इंडक्शन ट्रेनिंग होना है, उसी के संबंध में लेटर कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी मधुबनी के तरफ से भी जारी हो गया है दोस्तों। आज 2 जनवरी 2023 ईस्वी के डेट में ये लेटर जारी हुआ है। आइए देखते हैं विस्तार से। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. दोस्तों शिक्षकों से और सातवें चरण के शिक्षक अभ्यर्थी से जुड़े हर एक अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से दिया जाता है दोस्तों, चाहे वो छोटी खबरें हो या बड़ी खबरें हो। दोस्तों यहाँ पे देखिए, सेवा में सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी मधुबनी जिला, विषय है दोस्तों नवनियुक्त शिक्षक शिक्षिकाओं का डेटा उपलब्ध कराने के संबंध में ये लेटर जारी किया गया है। और प्रसंग देख लीजिए, राज्य परियोजना निदेशक बिहार शिक्षा परियोजना परिषद पटना के पत्रांक सेवन जीरो एट थ्री जो भी है, दिनांक इकतीस दिसंबर 2022 के संबंध में ये लेटर जारी किया गया है दोस्तों। मैं आपको बता दूं कि ये जो इंडक्शन ट्रेनिंग होता है दोस्तों, ये आपका 30 दिवसीय ट्रेनिंग होता है और गैर आवासीय ट्रेनिंग होता है। जो हम लोगों से पहले जो शिक्षक बने थे उन लोगों के तरफ से ये सूचनाएं दी गई है दोस्तों। और जो भी शिक्षक बनते हैं उन्हें ये ट्रेनिंग करना होता है। वैसे इक्यावन दिवसीय होता है, जिसमें 21 दिन आपका विद्यालय में होगा और 30 दिन बीआरसी लेवल पर। अभी तक ये ट्रेनिंग दोस्तों बीआरसी लेवल पर ही हुआ है। प्रखंड के अंतर्गत जितने भी शिक्षक हैं उन लोगों का बैच बना करके और बीआरसी में जहां भी जो जगह हो, जहां पे ट्रेनिंग हो सके, वैसा कोई जगह चुन करके और वहां पे ट्रेनिंग करवाया जाता है दोस्तों। अब तक जो सूचना प्राप्त है, यहाँ पे देखिए, उपर्युक्त विषयक एवं प्रासंगिक पत्र के अनुसार नवनियुक्त शिक्षक शिक्षिकाओं का आरंभिक प्रशिक्षण, इस इंडक्शन ट्रेनिंग भी बोला जाता है, जो दिया जाना है। अभी तक हम लोगों को कोई भी इंडक्शन ट्रेनिंग नहीं दिया गया है दोस्तों। ये 30 दिवसीय ट्रेनिंग होता है, 30 दिन बीआरसी में होता है और 21 दिन विद्यालय में, कुल मिलाकर के इक्यावन दिवसीय ट्रेनिंग ये होता है दोस्तों। ठीक है, उक्त के संबंध में निर्देशित किया जाता है कि नवनियुक्त शिक्षक शिक्षिकाओं का डाटा सॉफ्ट एवं हार्ड कॉपी कार्यालय बिहार शिक्षा परियोजना प्रारंभिक शिक्षा एवं समग्र शिक्षा अभियान मधुबनी के मेल आईडी एवं समग्र शिक्षा अभियान के व्हाट्सएप ग्रुप में कुर्ती देव टेन फॉन्ट में विहित प्रपत्र में तीन दिनों के अंदर भेजना सुनिश्चित करें। जैसा कि राज्य परियोजना निदेशक की तरफ से जो लेटर जारी किया गया उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि जनवरी के फर्स्ट सप्ताह से ही इसे शुरुआत किया जाए। और ये जो लेटर जारी हुआ है मधुबनी की तरफ से, उन्होंने तीन दिनों का समय दिया है दोस्तों, ताकि ससमय नवनियुक्त शिक्षक शिक्षिकाओं को प्रशिक्षण संचालित किया जा सके। इसे अति आवश्यक समझे जिला शिक्षा पदाधिकारी मधुबनी के तरफ से दोस्तों दो जनवरी 2023 की डेट में लेटर जारी किया गया है। ये देख लीजिए आप, विहित प्रपत्र इसमें संलग्न है। इस तरह से सूचनाएं देना है दोस्तों। क्रम संख्या रहेगा, नवनियुक्त शिक्षक शिक्षिकाओं का यहाँ पे नाम रहेगा, नवनियुक्त शिक्षक शिक्षिकाओं के पिता या पति का नाम रहेगा, जन्म तिथि रहेगा, पदस्थापित विद्यालय का नाम रहेगा दोस्तों। प्रशैक्षणिक योग्यता है, डीएलएड, बीएड एवं अन्य जो भी है वो यहाँ पे आपको फिल करना है। ग्रेड बेसिक या स्नातक जो भी है वो आपको यहाँ पे देना है। यदि आप स्नातक में हैं तो जो भी विषय है वो होगा, बेसिक हैं तो आप उर्दू हैं या सामान्य है वो यहाँ पे होगा। और मोबाइल नंबर इस फॉर्मेट में ये सारा कुछ सूचनाएं जाएगी दोस्तों। और ये सभी शिक्षक जितने भी बयालीस हज़ार नवनियुक्त शिक्षक है दोस्तों, उन सभी को ये ट्रेनिंग करना आवश्यक होता है, चाहे वो बेसिक ग्रेड में हो या तो फिर वो स्नातक ग्रेड में हो दोस्तों। तीस दिवसीय ट्रेनिंग के नाम से भी इसे जाना जाता है और वही ट्रेनिंग अब तक नवनियुक्त शिक्षकों का नहीं हुआ है, जो कि अब हो रहा है दोस्तों। हाँ, ये बात है कि अभी काफ़ी कुछ आ रहा है, जैसे कि जाति आधारित गणना भी है और आपका वो भी सात तारीख से इक्कीस तारीख तक आपका जनवरी में ही होने वाला है दोस्तों। फिर ये वाला ट्रेनिंग भी हो गया, फरवरी मार्च में एग्ज़ाम भी है मैट्रिक और इंटर का, तो बहुत से शिक्षक शिक्षिकाओं का वहाँ भी ड्यूटी लगेगा। तो समस्याएं तो होंगी, लेकिन शिक्षा विभाग इसे अपने आधार पे ये सूची बनाएंगे और उस हिसाब से सबकी ट्रेनिंग।